Welcome to E Gyan. चलिए हम लोग सीक्वेंस कंपोनेंट्स में एक बहुत इंपॉर्टेंट डेरिवेशन आज करके देखते हैं। देखिए उसका स्टेटमेंट लिखा हुआ है, in a three phase impedance voltage drop of any sequence is caused due to current of that sequence only if the load impedance is balanced. मतलब यदि कोई भी एक three phase system दिया होता है, उसमें किसी भी इंपिडेंस के अक्रॉस जो voltage drop होता है किसी सीक्वेंस का, वो उसी सीक्वेंस के करंट के कारण ही होता है यदि लोड बैलेंस हो तो। मतलब यदि पॉजिटिव सीक्वेंस voltage drop है तो पॉजिटिव सीक्वेंस करंट के कारण ही होगा, नेगेटिव सीक्वेंस voltage drop होगा तो वो सिर्फ नेगेटिव सीक्वेंस के करंट के कारण होगा, और वैसे ही जीरो सीक्वेंस का voltage drop जो है वो सिर्फ जीरो सीक्वेंस के करंट के कारण होगा। लेकिन कंडीशन ये है कि the load impedance must be balanced. तो हम लोग एक सिस्टम मान रहे हैं three phase system, जिसमें तीन इंपिडेंसेस हैं, जेड ए, जेड बी और जेड सी, और इनसे जाने वाले करंट जो है वो आई ए, आई बी और आई सी। हमारे ये जो सिस्टम है वो अनबैलेंस सिस्टम है। तो voltage drop across impedance Z A क्या होगा, वो होगा वी ए, वो क्या होगा आई ए इंटू जेड ए। ये लिख लिया हमने आई ए इंटू जेड ए, और उसी को अपन सीक्वेंस कंपोनेंट्स के टर्म्स में क्या लिख सकते हैं, आई ए को हम लिख सकते हैं I A one plus I A two plus I A zero multiplied by ये जेड ए। बिल्कुल वैसी voltage drop across impedance Z B क्या होगा, उसको अपन नाम दे रहे हैं वी बी, वो हो जाएगा आई बी इंटू जेड बी। उसको अपन कैसे ब्रेक कर सकते हैं, I B one plus I B two plus I B zero into Z B. Similarly voltage drop across impedance Z C को अपन नाम दे रहे हैं वी सी, वो हो जाएगा आई सी इंटू जेड सी, और आई सी को अपन ने ब्रेक कर लिया I C one plus I C two plus I C zero into Z C के फॉर्म में। चलिए इसको मैं फिर से एक बार लिख ले रहा हूं, V A is equal to हो गया I A one plus I A two plus I A zero into Z A plus V B को अपन कैसे लिख सकते हैं, तो वी बी को अपन, क्योंकि आई बी वन को हम लिख सकते हैं A square I A one, I B two को अपन लिख सकते हैं ए आई ए टू, और आई बी जीरो को हम लिख सकते हैं आई ए जीरो मल्टीप्लाइड बाई ये जेड बी हमने लिख लिया। सिमिलरली वी सी के लिए भी हम वैसे लिख सकते हैं, आई सी वन को हम लिख सकते हैं A into I A one, I C two को हम लिख सकते हैं A square I A two, और आई सी जीरो को अपन लिख सकते हैं आई ए जीरो, और ये वाला जो जेड सी था हमने उसको यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लिया। तो वी ए, वी बी और वी सी की ये वैल्यूज हम लोगों ने in terms of symmetrical components of current हमने इसको कन्वर्ट कर लिया है। चलिए अब अपन सबसे पहले निकाल करके देखते हैं voltage drop across impedance Z A, जिसको हम नाम दिया है वी ए, उसका जीरो सीक्वेंस कंपोनेंट कैसे निकलता है। तो zero sequence component of voltage drop of impedance A वो हो जाएगा one by three V A plus V B plus V C. V A, V B, V C को ऐड कर दीजिए। तो देखिए हम इसको ऐसे ऐड करते हैं, इस प्रकार से हम ऐसे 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 ऐड करने के बजाय हम उसको ऐसे ऐड करते हैं, ठीक है। इसमें जेड ए मल्टीप्लाई हो रहा है, इसमें जेड बी मल्टीप्लाई हो रहा है और इसमें जेड सी मल्टीप्लाई हो रहा है, इसका ध्यान रखते हुए अपन ऐड करेंगे। तो ये हो जाएगा one by three I A one into Z A, फिर A square I A one into Z B, A I A one into Z C, ऐसा लिखेंगे हम। तो आई ए वन यहां पर भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, इसमें भी आ रहा है, तो मैं आई ए वन को पहले कॉमन निकाल लेता हूं। आई ए वन को कॉमन निकालेंगे तो क्या आ जाएगा, Z A plus A square Z B plus A Z C आ गया। बिल्कुल वैसे अब I A two I A two और आई ए टू वाले टर्म को लिखते हैं तो अपन आई ए टू को कॉमन निकाल लेते हैं। यहाँ पर जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा जेड ए, यहाँ पर अपन मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा ए जेड बी, जब हम यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा ए स्क्वायर जेड सी। अब अपन थर्ड टर्म को लिखते हैं आई ए जीरो वाले टर्म को। चलिए अपन आई ए जीरो को कॉमन निकाल लेते हैं। यहाँ आ जाएगा जेड ए, इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा जेड बी, इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा जेड सी। तो ये अपना क्या आ गया, ये आ गया वी ए जीरो, मतलब zero sequence component of voltage drop across impedance A, V A zero की वैल्यू ये हमारी आ गई है। पहले अपन लोग निकालते हैं positive sequence component of voltage drop of impedance A, वो हो जाएगा वी ए वन और उसका फॉर्मूला हो जाएगा one by three V A plus A V B plus A square V C. चलिए वी ए, वी बी और वी सी की वैल्यू तो अभी अभी हम लोगों ने कैलकुलेट की थी in terms of sequence components of currents, तो हम लोग वहीं से उतार लेते हैं। वी ए की वैल्यू जो आई थी वो आई थी I A one plus I A two plus I A zero into Z A, A into V B की जो वैल्यू आई थी मैं नीचे लिख रहा हूं, A square I A one plus A I A two plus I A zero into Z B plus A square है, देखिए तो यहां लिख लिया ए स्क्वायर, और वी सी की वैल्यू जो आई थी वो नोट कर लेते हैं, वो आई थी A I A one plus A square I A two plus I A zero multiplied by Z C. अब हम लोग इन सबको अंदर मल्टीप्लाई करते हैं, सारे ब्रैकेट्स को ओपन करते हैं और उसके बाद जोड़ते हैं। तो वन बाय थ्री, फिर से मैं ऐसे लिख रहा हूं तो देखिए I A one plus I A two plus I A zero, और ये जेड ए को अंदर ले जाते हैं तो ये हो जाएगा जेड ए, जेड ए और जेड ए। सिमिलरली इन सबको अंदर मल्टीप्लाई करते हैं तो ए इंटू ए स्क्वायर हो जाएगा ए क्यूब, और ए क्यूब की वैल्यू होती है वन, तो यहां जाएगा I A one into Z B, I A one into Z B plus ये ए इससे मल्टीप्लाई होगा तो हो जाएगा plus A square I A two, ये हो जाएगा जेड बी, प्लस ये यहां जाएगा तो हो जाएगा A I A zero Z B. Similarly इस ए स्क्वायर को अंदर मल्टीप्लाई करते हैं तो ए स्क्वायर इंटू ए फिर ए क्यूब हो जाएगा और ए क्यूब की वैल्यू वन होती है, तो ये हो जाएगा I A one into Z C plus ये यहां जाएगा तो A square into A square A to the power four हो जाएगा, और ए टू the power four जो होता है वो ए होता है, हम जानते हैं, तो ये हो जाएगा A I A two Z C plus ये यहां मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा A square I A zero into Z C. अब इसको ऐसा अपन ऐड कर देते हैं क्योंकि ये सारे ऐड हो रहे हैं, देखिए ये सब ये सब ये सब ऐड हो रहे हैं। तो हम इसको ऐसे ऐड करने के बजाय हम इसको ऐसा ऐड कर दें तो ज़्यादा आसान होगा हमारे लिए। तो ये आ जाएगा one by three I A one I A one I A one तीनों में है। मैं आई ए वन को कॉमन निकाल लेता हूँ। आई ए वन क्या बचेगा? ये बचेगा Z A plus Z B plus Z C यहाँ से अपन आई ए टू को कॉमन निकाल लेते हैं। देखिए I A two I A two I A two है। आई ए टू को कॉमन निकाल लेते हैं तो बचेगा Z A plus A square Z B plus A Z C plus यहाँ से आई ए ज़ीरो कॉमन निकाल लेते हैं। आई ए ज़ीरो कॉमन निकाला तो बचा Z A plus A Z B plus A square Z C. ये आ गया हमारा वी ए वन की वैल्यू। बिल्कुल वैसे यदि हम negative sequence component of voltage drop of impedance A निकालें तो उसका नाम होगा V A two. V A two कैसे निकलेगा? तो उसका फॉर्मूला हो जाएगा one by three V A plus A square V B plus A V C. V A V B V C की भी जो वैल्यू हम लोगों ने कैलकुलेट की थी in terms of sequence component of currents, वही अपन लोग यहाँ पर उतार देते हैं। तो ये हो जाएगा one by three. V A की वैल्यू थी I A one plus I A two plus I A zero into Z A plus A square, और वी बी की वैल्यू थी A square I A one plus A I A two plus I A zero multiplied by Z B था, प्लस ए वी सी की वैल्यू क्या थी? तो वी सी की वैल्यू थी A I A one plus A square I A two plus I A zero into Z C. जो हम लोगों ने V A V B V C की वैल्यू जो इसके पहले कैलकुलेट की थी वहीं से देख देख के मैंने ये उतार लिया है। अब अपन इन सारे ब्रैकेट्स को ओपन कर दें, सबको अंदर मल्टीप्लाई कर दें और एक साथ एक्सपेंड करके लिख लेते हैं। बस लिखना कैसे है तो हम मल्टीप्लाई करके उसको इस सीक्वेंस में लिखेंगे। देखिए कैसे लिखते हैं, I A one into Z A plus I A two into Z A plus I A zero into Z A. फिर इसको अंदर मल्टीप्लाई करें तो A square into A square हो जाएगा A to the power four, और A to the power four जो होता है वो ए होता है, तो मैं लिख देता हूं यहां पर A I A one into Z B plus A square into A होता है ए क्यूब, हो जाएगा वन, बचेगा I A two into Z B plus A square into I A zero into Z B plus A square I A zero into Z B. अब इन सबको मल्टीप्लाई करते हैं। देखिए A square I A one multiplied by Z C plus A into A square हो जाएगा ए क्यूब, उसकी वैल्यू होती है वन, बचा I A two into Z C plus ये यहाँ मल्टीप्लाई होगा तो हो जाएगा A I A zero into Z C, A I A zero into Z C. अब ऐड कर दे अपन इन सबको, क्योंकि ये सब ऐड हो रहे हैं, देखिए ये सारे ऐड ऐड हो रहे हैं, इन सबको अपन ऐड कर देते हैं। तो ऐड अपन ऐसा करते हैं, तो ऐड कैसे करेंगे अपन, ये हो जाएगा वन बाय थ्री और वैल्यू आ रही है वी ए टू की, I A one I A one I A one है तो आई ए वन को कॉमन निकाल लेते हैं, बचेगा क्या Z A A Z B A square Z C, इसको मल्टीप्लाई कर दिया। इन सबसे आई ए टू कॉमन निकाल लें, बचा Z A plus Z B plus Z C plus यहां से आई ए जीरो को कॉमन निकाल लें, बचेगा Z A plus A square Z B plus A Z C. तो ये आ गया अपना वी ए टू की वैल्यू। अभी अभी हम लोगों ने यहां पर देखिए वी ए वन की वैल्यू भी कैलकुलेट की थी और इसके पहले हम लोगों ने वी ए जीरो की वैल्यू भी कैलकुलेट कर ली है। चलिए V A one, V A two और वी ए जीरो की वैल्यू जो अभी हम लोगों ने कैलकुलेट की थी उसको हम लोगों ने एक बार फिर से यहाँ पर नोट कर लिया है एक साथ। अब हमारा जो स्टेटमेंट था वो ये था कि किसी भी सीक्वेंस का voltage drop जो होता है वो उसी सीक्वेंस के करंट के कारण होता है यदि लोड बैलेंस हो। तो हम अब अज्यूम करते हैं कि जो हमारा लोड है वो बैलेंस है, मतलब हमने जो तीन इंपिडेंसेस अज्यूम किए थे जेड ए, जेड बी और जेड सी, अपन उन तीनों को इक्वल मान लेंगे तो हमारा लोड जो है बैलेंस हो जाएगा और उन तीनों की वैल्यू सपोज जेड के बराबर है। तो चलिए हम लोग वी ए वन को पहले कैलकुलेट करते हैं लोड को बैलेंस मानते हुए। तो वी ए वन जो हो जाएगा वो हो जाएगा one by three Z A plus Z B plus Z C और तीनों की वैल्यू जेड है तो मतलब Z plus Z plus Z हो जाएगा थ्री जेड इंटू ये वाला हो जाएगा आई ए वन प्लस यहाँ पर देखिए जेड, ये जेड हो जाएगा और ये जेड हो जाएगा, तीनों जेड कॉमन निकल आएंगे तो अंदर क्या बचेगा, यहाँ बचेगा वन प्लस बचेगा ए स्क्वायर प्लस बचेगा A into I A two बचेगा, प्लस देखिए यहाँ पर जेड, जेड और ये जेड हो जाएंगे तो वो जेड को भी अपन कॉमन निकाल लेते हैं तो बचेगा one plus A plus A square, ये अपन नोट कर लेते हैं इंटू आई ए जीरो। अब देखिए one plus A square plus A zero होता है, हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। One plus A plus A square zero होता है, हम ऑलरेडी ये भी पढ़ चुके हैं। मतलब ये पूरा टर्म जीरो, ये पूरा टर्म जीरो, तो बचेगा सिर्फ ये, उसमें से ये थ्री और ये थ्री कैंसिल हो जाएंगे तो आ जाएगा, सॉरी ये आई ए वन था तो ये आ जाएगा I A one into Z is equal to V A one. तो इस प्रकार से हम लोगों ने देखा कि पॉजिटिव सीक्वेंस voltage drop जो होता है वो सिर्फ पॉजिटिव सीक्वेंस करंट के कारण होता है। चलिए अब अपन नेगेटिव सीक्वेंस के लिए एक बार निकाल करके देखते हैं कि यदि लोड बैलेंस है तो क्या आता है। देखिए ये नेगेटिव सीक्वेंस वोल्टेज है, तो हमने लिख लिया V A two is equal to one by three I A one. ये जेड हो जाएगा, ये जेड हो जाएगा, ये जेड हो जाएगा, क्योंकि हमने लोड को बैलेंस माना है, मतलब Z A is equal to Z B is equal to Z C is equal to Z माना है। तो इन तीनों से जेड बाहर निकल आएगा और यहाँ बचेगा वन, यहाँ बचेगा ए, यहाँ बचेगा ए स्क्वायर, प्लस ये हो जाएगा I A two, Z A, Z B और जेड सी तीनों को अपन जेड मान रहे हैं, तो ये तीनों मिलकर के हो जाएंगे थ्री जेड, प्लस उसके बाद है आई ए जीरो, हमने लिख लिया आई ए जीरो, ये जेड हो जाएगा, ये जेड हो जाएगा और ये जेड हो जाएगा, तीनों जेड जब कॉमन निकल आएंगे तो अंदर क्या बचेगा देखिए, यहां बचेगा वन, यहां बचेगा ए स्क्वायर और यहां बचेगा ए। तो क्या होगा देखिए, ये one plus A plus A square ये हो जाएगा जीरो, ये भी one plus A square plus A ये भी हो जाएगा जीरो, तो बचा क्या सिर्फ I A two into three Z. तो आंसर आ जाएगा one by three into I A two into three Z. ये थ्री और ये थ्री कैंसिल हो जाएंगे, तो वी ए टू की वैल्यू क्या आ जाएगी देखिए, वी ए टू की वैल्यू आ जाएगी I A two into Z. इसका मतलब क्या है, नेगेटिव सीक्वेंस का जो voltage drop होगा वो सिर्फ नेगेटिव सीक्वेंस के करंट के कारण ही हो रहा है। चलिए अब अपन जीरो सीक्वेंस के लिए निकाल करके देखते हैं। तो जीरो सीक्वेंस का जो voltage drop होगा वी ए जीरो वो हो जाएगा वन बाय थ्री, ये है I A one, Z A, Z B और जेड सी तीनों को हमने जेड माना है तो तीनों से जेड बाहर निकल आएगा, यहाँ क्या बचेगा वन प्लस यहाँ बचेगा ए स्क्वायर प्लस यहाँ बचेगा ए प्लस है आई ए टू, यहाँ देखिए Z A, Z B, Z C तीनों को हमने जेड अज्यूम कर लिया है, तीनों से जेड यदि अपन कॉमन निकालेंगे तो यहाँ बचेगा वन प्लस यहाँ बचेगा ए प्लस यहाँ बचेगा ए स्क्वायर इंटू जेड हमने कॉमन निकाल लिया है, प्लस थर्ड वाला टर्म देखते हैं अपन लोग, I A zero, Z A plus Z B plus Z C, और तीनों को हमने जेड मान लिया है तो इसका मतलब है Z plus Z plus Z ये हो जाएगा थ्री इंटू जेड। अब हम फिर जानते हैं कि one plus A square plus A जो होता है वो जीरो होता है, one plus A plus A square ये भी जीरो होता है, मतलब ये दोनों टर्म पूरे जीरो हो गए, बचेगा सिर्फ ये। तो वी ए जीरो कितना आ जाएगा, वो आ जाएगा one by three multiplied by I A zero multiplied by three Z. ये थ्री से ये थ्री कैंसिल हो जाएगा, तो इसका मतलब है वी ए जीरो की वैल्यू आ जाएगी I A zero into Z. ये रिजल्ट क्या रहा, ये भी वही रिजल्ट आ रहा है कि जीरो सीक्वेंस voltage drop जो होगा वो सिर्फ जीरो सीक्वेंस करंट के कारण हो रहा है, इसमें पॉजिटिव और नेगेटिव सीक्वेंस के करंट्स की कोई भी टर्म नहीं आ रही है। तो हम लोगों ने क्या प्रूफ कर लिया, अभी अभी हम लोगों ने देखा कि जीरो सीक्वेंस का जो वोल्टेज आता है वो zero sequence current into Z आता है, नेगेटिव सीक्वेंस का वोल्टेज नेगेटिव सीक्वेंस का करंट इंटू जेड आ रहा है, और बिल्कुल वैसे ही पॉजिटिव सीक्वेंस का वोल्टेज जो होता है वो पॉजिटिव सीक्वेंस का करंट इंटू जेड आता है। इसका मतलब है कि किसी भी सीक्वेंस का जो voltage drop हो रहा है वो उसी सीक्वेंस के करंट के कारण हो रहा है। तो ये हम लोगों ने जो स्टेटमेंट लिया था वो प्रूफ हो गया। Thank you.